हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
यदि आपने IRCTC से रिजर्वेशन किया और यदि आपका रिजर्वेशन नहीं हुआ, किसी कारण से ट्रांजैक्शन फेल हो गया और आपका पैसा भी बैंक से कट चुका है, अब आपका रिफंड किस तरीके से होगा, आपका पैसा वापस कैसे आएगा, इन्हीं सब की पूरी जानकारी आज हम इस वीडियो में पता करेंगे, चर्चा करेंगे। मैं हूं deependra, आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel cpgyan में। यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि इसी तरह के लेटेस्ट और यूजफुल कंटेंट आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ऐसी कौन सी परिस्थिति होती है जिनमें IRCTC पैसा काट लेता है आपके अकाउंट से और टिकट बुक नहीं होता है। यानी कहने का मतलब आपने टिकट बुक किया, आपने पूरा फॉर्म भरा, फिलअप किया और जैसे ही आपने ट्रांजैक्शन जैसे ही आपने ट्रांजैक्शन किया और आपका टिकट बुक भी नहीं हुआ और आपके बैंक से मैसेज आ गया कि आपका पैसा, उस टिकट का पैसा काट लिया गया है। IRCTC में आप जब रिजर्वेशन करते हैं तो तीन ऐसे कारण हैं जिनमें पैसा कट सकता है। मोस्टली वो गलतियां हम करते हैं। नंबर एक, जब हम रिजर्वेशन करते हैं तो ओनली अलॉटेड बर्थ वाला जो ऑप्शन दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करते हैं। तो यदि आप जिस ट्रेन का रिजर्वेशन कर रहे हैं उसमें अगर सीट खाली नहीं होगी तब भी आपका पैसा कट जाएगा और रिजर्वेशन नहीं होगा। नंबर दो स्थिति, यदि आप जो इसके नीचे ये वाला टैब देख रहे हैं, इस पर आपने उस ट्रेन का कोई कोच, बर्थ नंबर या कोई ऐसा अपना स्पेशल डिमांड इस पे लिख दी, अब उस ट्रेन में उस तरीके का या उस कोच में संबंधित जगह पर सीट खाली ही नहीं है तो फिर क्या होगा? इस स्थिति में भी आपका पैसा कट जाएगा और आपका रिजर्वेशन नहीं होगा। और तीसरी, जो कि तीसरी स्थिति जो सबसे ज्यादा आप लोगों के साथ होती है, आपने सब कुछ सही भरा, रिजर्वेशन करवाने के लिए आपने पूरा फॉर्म सही भरा, आपने देख भी लिया, सीटें हैं अवेलेबल है, सब कुछ है, सब सही है, और आपने जैसे ही रिजर्वेशन करने के लिए क्लिक किया तो IRCTC आपका पेमेंट के लिए ऑप्शन मांगता है। जैसे ही आपने यूपीआई कोई भी ट्रांजैक्शन के लिए आपने उस पर क्लिक किया तो हो सकता है उस समय आपके बैंक का सर्वर कम हो या किसी कारण से बैंक द्वारा पेमेंट IRCTC को नहीं हुआ है और इंटरनल बैंक में इंटरनल आपका पैसा कट जाएगा और वह पैसा IRCTC को नहीं पहुंचेगा। इस स्थिति में भी आपके पास बैंक से मैसेज आ जाएगा और आपका रिजर्वेशन नहीं होगा, टिकट बुक नहीं होगा।
अब इन तीनों परिस्थिति में एक कॉमन बात होती है, यदि आपका पैसा कटता है तो 48 घंटे के अंदर अंदर आपके कटे हुए अकाउंट में पैसा आ जाना चाहिए। यदि फिर भी नहीं आता है तो तीन वर्किंग डे इनमें आपका पैसा आ जाता है। 99% केसों में आपको थ्री वर्किंग डे में जरूर से जरूर आपका पैसा वापस आ जाता है। फिर भी किसी परिस्थिति में हो सकता है किसी परिस्थिति में एक हफ्ता या दो हफ्ते आपका पैसा वापस नहीं आता है तो आपको कंप्लेंट करना चाहिए कि हमारा पैसा वापस नहीं आया। और जो ट्रांजैक्शन आईडी रहती है आपको एसएमएस द्वारा, ईमेल द्वारा आपको भेजी गई थी, उनको आप संभाल कर रखें। और इसके अलावा आप जो स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं, इन नंबरों पर कॉल करें, इसमें आपको पूरी तरीके से सहायता की जाएगी। आपको आपके अकाउंट के साथ ट्रांजैक्शन क्यों नहीं हो रहा है, क्या ट्रांजैक्शन किया जा चुका है, यह सारी जानकारी आपको इससे मिल जाएगी। और यदि IRCTC के हेल्पलाइन नंबर से बात होने के बाद यह कंफर्म हो जाए कि IRCTC ने पैसा रिफंड कर दिया है, तब फिर आप अपनी होम ब्रांच यानी कि अपनी बैंक में विजिट करें और वहां जाकर पता करें कि पैसा क्यों नहीं आया है। तो ये कुछ तरीके हैं, आप इन तरीकों को अपनाकर आप अपना पैसा जो IRCTC से कटा था वह आप रिफंड पा सकते हैं। बहुत ही रेयर केस में ऐसा होता है कि पैसा ना आए, जबकि 48 घंटे के अंदर आपको आपका पैसा रिफंड कर दिया जाता है। यदि आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा आपके इस कमेंटों को जवाब देने की। मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।